हेलो एवरीवन, आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, that is twelfth class की organic chemistry. अब ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है, क्योंकि ये ट्वेल्थ का पहला चैप्टर है, अब इसके जो रिएक्शन मैकेनिज्म्स हम इसमें पढ़ेंगे वो बहुत ही फंडामेंटल हैं। आप ये समझ लो कि इस चैप्टर की वेटेज पूरी organic chemistry में 20 टू 25% सिर्फ इस अकेले एक चैप्टर की वेटेज है। क्यों? Because इसमें आपके stereochemistry के कॉन्सेप्ट, जो आपने जनरल organic chemistry में इलेवेंथ में पढ़ा है उसके कॉन्सेप्ट, और कुछ और ऐसे रिएक्शन मैकेनिज्म यूज होंगे जिनको 50% ऑफ ऑर्गेनिक के चैप्टर्स में हम यूज करेंगे। तो फंडामेंटल बनाने वाला ये चैप्टर है, तो ये थोड़ा सा I hope के लंबा चलेगा, पर इसके फंडामेंटल क्लियर होने के बाद आगे के जो चैप्टर्स हैं वो इजी भी होंगे और वो जल्दी भी कवर होंगे, कि because हम बात करेंगे कि जैसे कि हमने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा हुआ था, ठीक है, तो सेम कॉन्सेप्ट आगे हम यूज करते चलेंगे, तो तब मैं उन चीजों को डिटेल में फिर रिपीट नहीं करूंगा, तो आपको इसी पे फोकस करना है। तो alkyl halide we all know क्या होते हैं, जहां पर एक कार्बन चेन में halogen ग्रुप प्रेजेंट है। अब वो एलिफेटिक भी हो सकता है कार्बन चेन और वो एरोमेटिक भी हो सकती है। तो alkyl halides are organic molecules containing a halogen atom. तो जनरली वो sp3 hybridise carbon से बॉन्डेड होता है जनरली, पर जरूरी नहीं है। जैसे कि यहां पर एक कार्बन है, चार बॉन्ड्स में से एक बॉन्ड हेलोजन के साथ है। अब ये फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो आयोडो कुछ भी हो सकता है। अब यहां पे it's a methyl halide, ठीक है ना, मिथाइल ग्रुप के साथ लगा हुआ है तो उसको बोल देंगे मिथाइल हैलाइड। अगले वाले में देखेंगे तो ये R C H two X, तो बेसिकली जिस कार्बन पे हेलोजन लगा है वो कार्बन कितने डिग्री है, 1 डिग्री, तो ये एक 1 डिग्री हैलाइड हुआ। अगले वाले में जिस कार्बन पे हेलोजन लगा है वो कार्बन अपने आप में 2 डिग्री है, तो ये हैलाइड हो गया 2 डिग्री हैलाइड। सिमिलरली नेक्स्ट वाला it is a 3 degree halide. तो इस तरह से हम डिग्री डिफाइन करेंगे कि प्राइमरी है, सेकेंडरी है या टर्शियरी हैलाइड है। Okay, so you can note it down now. अब देखो question number 1, classify each alkyl halide as 1 degree, 2 degree और 3 डिग्री। अब फर्स्ट स्ट्रक्चर में fluorine जिस कार्बन से कनेक्टेड है ये कार्बन 1 डिग्री है, तो ये 1 डिग्री हैलाइड हुआ। सेकंड में chlorine जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो वाला कार्बन 2 डिग्री है, आगे दो कार्बन से कनेक्टेड है, तो ये 2 डिग्री हैलाइड हुआ। और यहां पे सी में जिस कार्बन पे bromine अटैच्ड है वो कार्बन तीनों तरफ कार्बन से कनेक्टेड है, तो ये 3 डिग्री हैलाइड हुआ। अब ये तो हमने पढ़ लिया कि जहां पर हेलोजन एक sp3 carbon से कनेक्टेड है। अपार्ट फ्रॉम that ऐसे भी केसेस है जहां पर हेलोजन एक sp2 carbon से कनेक्टेड हो, जैसे कि ये है, तो ये विनाइलिक कार्बन पे हेलोजन लगा है, तो ये हो गया विनाइलिक हैलाइड।
ठीक है, या विनाइल हैलाइड। ये बेंजीन पे डायरेक्टली लगा है तो ये हो गया अराइल हैलाइड। यहाँ पे अलाइलिक पोजीशन पे ये लगा हुआ है तो ये अलाइलिक हैलाइड, और यहाँ पर ये बेंजाइलिक पोजीशन पे लगा है तो ये बेंजाइल या बेंजाइलिक हैलाइड। तो ये और इनके कुछ कॉमन नेम के किस तरह से आप बेंजाइल हैलाइड क्या होता है, अलाइल क्या होता है, ओके, वही सेम पैटर्न चल रहा है जो हमने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा हुआ था। तो आई थिंक ये सारे बेसिक तो आपको पहले से आते हैं, पर फिर भी हम ये एज्यूम करके नहीं चलेंगे कि आपने ये सारी चीजें पढ़ रखी हैं। अब next is give the IUPAC name for following compounds. तो देखिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्या था हमारे पास, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन ढूंढनी होती है हमें और मैक्सिमम नंबर ऑफ ब्रांचेस के साथ। अगर हम सीधा चलें तो one two three four five six seven, यहां पे आ गया हमारा फाइव। आगे जा रहे हो तो भी दो हैं, नीचे जा रहे हैं तो भी दो हैं। अगर आगे गए तो ये पूरा एक ही ब्रांच होगा, अगर नीचे गए तो ये एक और ये दो ब्रांचेज आ सकती हैं। तो फाइव फिर सिक्स फिर सेवन, ठीक है। अब जो bromine है, bromine अपने आप में कोई functional group नहीं है, तो हमें लोअर सेट ऑफ लोकेंट के अकॉर्डिंग चलना है। तो अगर हम लेफ्ट से चलते नंबरिंग करते मान लो, तो हमारी ब्रांचेज कहाँ कहाँ आ रही हैं? लेफ्ट से जाने पे टू पे ब्रोमो आ रहा है और सिक्स पे मिथाइल है और फाइव पे इथाइल है। अगर आप राइट से चलते यहां से जहां सेवन लिखा है मैंने, इसकी जगह वन मार्क करते तो one two three, two comma three, four five six comma six, तो ये टोटल हो गए ग्यारह और ये कितने हो गए थर्टीन। तो ऑब्वियसली बात है ये लोअर सेट ऑफ लोकेंट है, तो लोअर सेट ऑफ लोकेंट के अकॉर्डिंग नंबरिंग डिसाइड होगी। तो one two three four five six seven, तो अल्फाबेटिकल चलेंगे तो सबसे अल्फाबेटिकल प्रेफरेंस किसकी आएगी, ब्रोमो की, फिर उसके बाद इथाइल। तो हम लिखेंगे six bromo three ethyl two methyl, सात कार्बन तो हेप्टेन। अब सेकंड वन, तो जब भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम आए always you can pause the video और पहले खुद उनको ट्राई कर सकते हो and then you go through the solution part. अब देखो इस केस में क्या है, जो यहां पर functional group होगा वो क्या होगा, double bond. तो double bond हमारी प्रायोरिटी है, तो double bond वाले कार्बन से नंबरिंग स्टार्ट भी करते हैं और उसको कवर करते हुए चलते हैं। अब देखो अगर ऐसे चलें तो one two three four five six, एंटी क्लॉकवाइज चलोगे तब भी फोर और फाइव पे ब्रांचेज आनी है। क्लॉकवाइज चलोगे यहाँ पे, यहाँ टू की जगह वन से करोगे, वन टू थ्री फोर फाइव, दोनों में फोर फाइव पे आ रहा है, तो जो सेट ऑफ लोकेंट है वो तो सेम है, लॉन्गेस्ट चेन भी छह कार्बन की है। नाउ द क्वेश्चन इज कि क्लॉकवाइज जाना है या एंटी क्लॉकवाइज जाना है, तो वहां पर अल्फाबेटिकल प्रेफरेंस, अगर हम एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं तो चार पे ब्रोमो आता है, क्लॉकवाइज चलते हैं तो चार पे मिथाइल आता है, तो जल्दी कौन आना चाहिए, ब्रोमो। तो ये नंबरिंग का मेथड जो वो बेटर रहेगा, प्रेफर रहेगा। तो four bromo five methyl cyclohexene या hex one ene. Then C में देखो ऐसे चलोगे तो वन थ्री फाइव कैसे भी करके चलो, तीनों वन थ्री फाइव पे आ रहे हैं, तो अल्फाबेटिकल प्रेफरेंस लेंगे तो ब्रोमो से स्टार्ट करेंगे, ब्रोमो फिर क्लोरो फिर आयोडो, तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो सिंपल है, लिख लेना इसको, one bromo three chloro five iodo benzene. Then इस केस में ये भी सिंपल हेलोअल्केन है, तो लॉन्गेस्ट चेन तो छह कार्बन की होगी, साइक्लिक रिंग, और नंबर ऑफ मतलब लोअर सेट ऑफ लोकेंट है, तो यहां वन से स्टार्ट करेंगे, वन वन आएगा, तो वन टू, अब चाहे क्लॉकवाइज चलो या एंटी क्लॉकवाइज सेम ही आ रहे हैं, तो four fluoro one one dimethyl cyclohexane, ठीक है, four fluoro one comma one dimethyl cyclohexane. Next one, ये वन कॉमा टू, हमेशा वन कॉमा टू रहेंगे, तो वन किसको लोगे, ब्रोमो और क्लोरो में अल्फाबेटिकली ब्रोमो पहले आएगा, तो वन ब्रोमो टू क्लोरो, और यहां पर आप सिस भी मेंशन कर सकते हो, cis one bromo two chloro cyclobutane, ठीक है। तो ये तो हो गया naming. Next is the NCERT in text question, write structures of the following compound. So first pause the video and solve this, maximum three minutes. देखो A option two chloro three methyl pentane, pentane पांच कार्बन, ये हो गया पेंटेन, टू पे क्लोरो है और थ्री पे है methyl, done. Second one chloro four ethyl cyclohexane, ये आगे साइक्लोहेक्सेन, वन पे है क्लोरो और फोर पे है ethyl. Then third four tert butyl three iodoheptane, सात कार्बन, ये हो गया सात, वन टू थ्री फोर, फोर पे है टर्ट ब्यूटाइल प्लस मार्क और थ्री पे है आयोडो।
Then one four di bromo but two ene, तो चार कार्बन, टू पे ईन और one comma four di bromo, तो वन पे ब्रोमो और फोर पे ब्रोमो। एंड ई में methyl benzene, finally it is benzene, तो बेंजीन पे वन पे ब्रोमो है, लेट से यहां से स्टार्ट किया वन, फोर पे है सेकेंडरी ब्यूटाइल, तो सेकेंडरी ब्यूटाइल हो गया वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये हो गया सेक ब्यूटाइल। इसको थोड़ा सा ढंग से ड्रॉ करते हैं, one two three four and two पे मिथाइल, डन। तो सिंपल था, नॉमेनक्लेचर आपका वैसे भी फास्ट होना ही चाहिए, और जब भी एनसीईआरटी में जो एग्जाम्पल दिए होते हैं नेमिंग वाले, उनको तो सभी को आपको पढ़ना ही पढ़ना है। Now the chlorine containing antibiotic, जैसे कि क्लोरमफेनिकोल है, produced by soil micro organism is very effective for the treatment of typhoid fever. क्यों बता रहा हूं आपको, बिकॉज एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। तो कभी-कभी इनसी छोटी-छोटी बातों पे भी क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सा हेलो अल्केन है जो टाइफॉइड फीवर में ट्रीटमेंट में यूज होता है, या उसमें कौन सा हेलोजन होता है, तो आपको पता होना चाहिए उसमें क्लोरीन होता है। तो क्योंकि ये एनसीईआरटी में मेंशन्ड है फैक्ट, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं आप सभी सभी दवाइयों के बारे में याद करना स्टार्ट कर दो। And our body produces iodine containing hormone thyroxine, the deficiency of which causes goitre. Then chloroquine is used to treat malaria. तो ये कुछ एप्लीकेशन होगी कि जो haloalkenes हैं उनकी डे टू डे लाइफ में एप्लीकेशन कहां कहां हो सकती है। Next we come to NCERT exemplar ten point, sorry, example ten point one. Draw the structures of all structural isomers that have molecular formula C five H eleven B R. Pause the video, तीन मिनट है आपके पास, ट्राई दिस क्वेश्चन, और नहीं सॉल्व होते देन विल ऑब्वियसली हम तो सॉल्व करना ही करना है। देखो अब पहली चीज आपको पता होनी चाहिए कि यहां पर डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन क्या है। मैंने आपको पहले बताया जीओसी में कि डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन के लिए हेलोजन को हाइड्रोजन की तरह ट्रीट करना है। तो अगर bromine को आप H की तरह ट्रीट करो तो सी फाइव एच ट्वेल्व हो गया, और ये मैच कर रहा है C N H two N plus two formula को, मतलब ये सिंपल अल्केन का फॉर्मूला है। तो अल्केन है तो डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन कितना हो गया, जीरो। तो मतलब कोई double bond, triple bond, ring इस तरह की चीजें इसमें नहीं होंगी, सारे के सारे सिंगल बॉन्ड्स हैं, पांच कार्बन। तो क्या करना है, सबसे पहले आपको लॉन्गेस्ट चेन स्ट्रेट चेन से चलना है। पांच की स्ट्रेट चेन ली, वन टू थ्री फोर फाइव। अब bromine कहां कहां लगा सकते हो, ये दोनों पोजीशन एक जैसी हैं, किसी पे एक पे लगाओ बात बराबर है। ये दोनों पोजीशन भी एक जैसी हैं, किसी पे लगाओ बात बराबर है, और ये मिडल वाली तो एक ही है, मतलब तीन पोजीशंस हैं यहां पे। तो एक बार चलो यहां लगा लेते हैं, एक बार यहाँ लगा दिया, तो ये हो गया स्ट्रेट चेन में। तो पांच की चेन में इससे आगे कोई वेरिएशन नहीं है। अब क्या करते हैं, चेन को छोटा करते हैं, चार कार्बन का चेन करते हैं और एक लगाते हैं उसमें ब्रांच। अब ये जो आपका अगर चेन का स्ट्रक्चर होगा तो इसमें कितनी यूनिक पोजीशंस हैं, जैसे कि तो ये हो गया, ये दूसरा है, ये थर्ड है, बाकी ये और ये दोनों पोजीशन एक जैसी हैं, सिमेट्रिकल हैं, ठीक है। तो मान लो एक बार हमने यहां पे bromine लगा दिया, अगली बार हमने यहां पे bromine लगा दिया, नेक्स्ट टाइम इस पोजीशन पे और नेक्स्ट टाइम, तो चार की चेन के पास हमारे पास टोटल आ गए चार। अब चेन को थोड़ा और छोटा करो, तीन कार्बन की चेन, तो बाकी दो ब्रांचेस। अब देखो ये हो पोजीशन, चाहे ये हो, चाहे ये हो, चाहे ये, चारों इक्विवेलेंट हैं, तो इनमें से किसी एक पे लगा दिया bromine और, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। क्यों? क्योंकि बीच वाला कार्बन पे तो ऑलरेडी चार बॉन्ड पूरे हैं। तो हमारे पास one two three four five six seven eight, total आठ आइसोमर हमारे पास हैं। उसमें भी अब क्योंकि स्ट्रक्चरली पूछे, मान लो अगर आपको ऑप्टिकल भी बोला होता तो यहां पे जैसे हम इस कार्बन की बात करें तो मिथाइल, प्रोपाइल, ब्रोमो और एक एच, ठीक है, तो ये कायरल है, इनएंशियोमर इसके बनेंगे। यहां पर दोनों तरफ सेम है, यहां देखें तो मिथाइल, ब्रोमोमिथाइल और इथाइल और एक एच, ये वाला कायरल है, इसके इनएंशियोमर बनेंगे, इसमें दो ग्रुप सेम हो गए। यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ये वाला पोजीशन कायरल है, इसके इनएंशियोमर बनेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास आगे, जिनके आगे स्टीरियो आइसोमर भी आप बना सकते हो। क्लियर? तो I think the question part is done, जितना पूछा गया था उतना हमने कर लिया है।